नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल incredible creations में। तो आज मैं potli button से नेकलाइन बनाने वाली हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं बनाना। यहाँ पर मैंने पेस्टिंग पेपर लिया है, इसे ऐसे फोल्ड कर लेंगे। मैं नेक की ब्रॉडनेस जो है यहाँ पर तीन इंच ली हूँ और नेक की लेंथ जो है वो सेवन पॉइंट फाइव है। और यहाँ पर भी ऊपर भी तीन इंच था, इधर भी तीन इंच लेके एक बॉक्स बना लेंगे। ऐसे इस तरह से एक बॉक्स बना लेंगे और फिर नेक जो है यहाँ पर ये राउंड में रहेगा। यहाँ पर राउंड शेप लगा लिया है मैंने। और ऊपर से नेक की लेंथ जो है वो फिफ्टीन इंच ली है। नेक की टोटल लेंथ जो है वो फोर्टीन रहेगी, मैंने एक इंच एक्स्ट्रा लिया है, फिफ्टीन इंच। अब यहाँ से वन इंच एक्स्ट्रा लेकर मैंने शेप लगा दिया है। अब इधर से पॉइंट वन करके ऐसे स्ट्रेट लाइन खींचनी है नीचे तक, फिफ्टीन इंच तक। फिर इस प्रकार से शेप लगा देंगे एक बाहर की तरफ, नेक के बाहर की तरफ ऐसे शेप लगा लेंगे, पूरा नीचे तक ऐसे शेप लगा लेंगे। और अब इसकी कटिंग कर लेंगे। पहले बाहर की, बाहर वाली कटिंग करेंगे और पेस्टिंग पेपर को बिल्कुल टाइट पकड़े रहेंगे कि वो जो इधर उधर ना हिले। अगर हिल जाता है तो फिर उसकी कटिंग जो है वो ख़राब हो जाएगी। अब अंदर की कटिंग कर लेंगे। पहले राउंड शेप में जो निशान लगाया है उसे कट कर लेंगे और फिर इसे बहुत ही सावधानी से ये जो मैंने पॉइंट वन के करीब ऐसे निशान लगाया उसे कट करेंगे। इस तरह से ये नेक जो है वो ऐसे कट चुका है, ये नेक की कटिंग हो चुकी है। अब कपड़े पर एक्स्ट्रा, इससे एक्स्ट्रा कपड़ा लेकर ऐसे कपड़े को कट कर लेंगे और बिल्कुल इसके सेंटर में ऐसे नेल से प्रेस करते हुए निशान लगा लेंगे और इसे आयरन कर लेंगे। ये आयरन कर लिया है मैंने। अब potli button बनाने के लिए यहाँ पर मैंने कंट्रास्ट कलर का कपड़ा लिया है और इसे छोटे-छोटे पीस में कट कर लेंगे। और पोटली बनाने के लिए मैंने थर्माकोल की गोली ली है, जिसे इस तरह से करके चारों तरफ से ऐसे रैप कर लेंगे और सेम कलर के थ्रेड से इसे टाइटली एकदम बांधेंगे। तो यहाँ पर सेम कलर का थ्रेड लिया है मैंने और इसे एकदम ऐसे टाइट करते हुए बांध लेंगे। और जो नीचे की तरफ एक्स्ट्रा कपड़ा है उसे भी ऐसे गोल में ऐसे रैप कर लेंगे।
ये इस तरह से नीचे वाले कपड़े को भी ऐसे गोल गोल ऐसे कर लिया है मैंने, रैप कर लिया है। और, और इसी प्रकार से सारे जो हैं वो बटन तैयार कर लेंगे, पोटली वाले बटन। ये तैयार हो चुके हैं, कई सारे मैंने बना लिया है बटन। अब कुर्ती को मैं ऐसे बीच में या तो आप आयरन कर लें या तो ऐसे नाखून से ऐसे प्रेस कर सकते हैं। तो बीचों बीच एकदम सेंटर में मैंने ऐसे प्रेस कर लिया इसे और यहाँ पर कट कर लेंगे। अब जो ये नेक था उसे भी इस तरह से जो उसका एक्स्ट्रा कपड़ा था उसे ऐसे मशीन से इसकी सिलाई कर लेंगे चारों तरफ उसके। ये जो मैं सिलाई कर रही हूँ इसे बाद में मैं जब कुर्ती पे अटैच करूँगी उसके बाद खोल दूँगी। तो इसे चारों तरफ ऐसे सिलाई लगा लेंगे इस प्रकार से। ये कपड़े को दबाते हुए ऐसे नेक के किनारे किनारे ऐसे सिलाई लगा ली है। जो नेक मैंने अभी बनाया था उस पर मैं पाइपिंग लगा रही हूँ, तो उसके किनारे किनारे बिल्कुल ऐसे पाइपिंग लगानी है, ऐसे गोलाई में बिल्कुल फिनिशिंग के साथ इस तरह से पाइपिंग लगाते जाएंगे। इस तरह से ये पाइपिंग जो है वो चारों तरफ इसके लगा लेंगे और ये पाइपिंग लग चुकी है। अब कपड़े का मैंने कुर्ती जो है उसकी रॉन्ग साइड ली है और इस तरह से रखेंगे। कुर्ती की रॉन्ग साइड है और फिर दोनों सेंटर मिलाते हुए ऐसे रखेंगे और बीचों बीच पहले जहाँ पर कट लगाया था वहाँ पर सिलाई लगाएंगे। मैंने सिलाई नहीं किया है, वहाँ पर मैंने पिन लगा दिए हैं। अब इसके किनारे किनारे पेस्टिंग पेपर के बिल्कुल नीचे से ऐसे सिलाई लगाएंगे। इस तरह से गोलाई में पहले सिलाई लगा ले रहे हैं। पेस्टिंग पेपर के बिल्कुल नीचे मैंने सिलाई लगाया है, ये इस तरह से। अब यहाँ पर भी बीच में सिलाई नहीं लगानी है, पेस्टिंग पेपर के नीचे लगाया मैंने सिलाई। बीच में लगाएंगे तो फिर वहाँ कपड़ा कट करना है तो फिर उसकी सिलाई जो है वो कट हो कट जाएगी, इसलिए बिल्कुल किनारे सिलाई लगानी है। ऐसे इस प्रकार से सिलाई दो बार आप लगा लें सिलाई डबल। अब इसे कट कर लेंगे, पहले गोलाई में कट कर लेंगे।
इस तरह से गोलाई में कट कर लिया है। अब यहाँ पर बिल्कुल सावधानी से ऐसे कट करना है कि इसकी जो इसकी जो सिलाई है वो ना कटे। इस तरह से मैंने ये कट कर लिया इसे भी। अब इसे सीधे की तरफ पलट लेंगे कपड़े को। ये जो मैंने नेक बनाया है इसे सीधे की तरफ पलट लेंगे। ये सीधे की तरफ पलट लिया है मैंने और ये जो ओपन भाग है वहाँ पर ऐसे कपड़ा लगाकर यहाँ पर सिलाई लगा लेनी है। पहले एक तरफ सिलाई लगाएंगे और उसके दूसरे तरफ जो है वो potli button जो मैंने बनाई थी वो लगाएंगे। एक तरफ ये इस तरह से सिलाई लगा लिया है मैंने कपड़े के ऊपर। अब इसके दूसरे साइड जो है ऐसे यहाँ पर बटन लगाएंगे। ये बटन जो है वो ऐसे इस पर बिल्कुल बराबर कपड़े को रखते हुए, गैपिंग नहीं रहेगी बीच में, ऐसे सारे बटन जो है थोड़ी-थोड़ी दूरी पर लगाते जाएंगे। यहाँ पर मैंने सिंगल फुट का यूज़ किया है, डबल फुट से भी ये लग जाएंगे बटन, लेकिन मैंने सिंगल फुट से ही लगाया है। और थोड़ी-थोड़ी दूरी पर मैंने ऐसे बटन जो है वो लगाए हैं। और इसके अभी किनारों पर, नेक के किनारे पर अभी अभी मैंने सिलाई नहीं लगाई है। मैं ये बटन लगाने के बाद इसके चारों तरफ सिलाई लगाऊंगी। इस प्रकार से सारे बटन जो हैं एक एक करके लगा देंगे ऐसे। ये बटन लग गए हैं। अब इस पर डबल सिलाई लगा देंगे। इस तरह से डबल सिलाई हो गई। अब ये जो किनारे पर है यहाँ पर तुरपाई नहीं करनी है, यहाँ मैंने सिलाई लगा दी है। इसके चारों तरफ इस प्रकार से सिलाई लगा देंगे और ये जो नेक है वो बनकर लगभग तैयार हो चुका है। अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मेरा वीडियो देखने के लिए thank you.